नमस्कार, मैं हो ससी, आया जर्खन की टोप 25 पर्मोख खबर जानते हैं अब इस प्रस्ताव को कर्मिक के माध्यम से काविनेट में भीजा जाएगा जार्खन सरकार ने इस नए नियम को लागू करने से पूर्व देश के विभीन राजियों से इसका अधियन कराया इसके बाद आंद्र परदेश की तरज पर जार्खन में इसे लागू करने का निना लिया हाए मोसम विभाग के अनुसार पिछले 24 गंटे में जार्खन का मोसम सुस्क ही रहा बतादे राजे में सबसे अधिक्तम तापमान 29.8 डिगरी सेलसियस चाई बासा में मोसम पूरो अन्वान की जनकारी देते हुए मोसम बेग्यानिक अभिसेक अनद ने बताया कि जार्खन में थोड़े बादल देखने को मिले थे जिस कारण निन तापमान में 2-3 डिगरी की बड़ोतरी देखी गई थी अब फिर से पश्मोतर हवाई शुरू हो गई है मोसम साफ हो गया है जीस कारण अगले 2-3 दिनों में निन तापमान में 3-5 डिगरी की गिरावट देखी जा सकती है 12 का मोडल प्रस्थ पत्र जारी जार्खन एकेड़ी कॉंसिल जयक ने इंटरमीडियेट साइन्स परिक्षा 2021 का मोडल प्रस्थ मंगलवार को जारी कर दिया है बतादे संसोथित पाठेकरा मोग बदलते हुए प्रेटर्न का धार पर प्रस्थ पत्र जारी किया गया है गनीत भौतकी रसाइन वजीवी ग्यान विसाय का मोडल सेट प्रस्ण पत्र जारी किया गया बतादे बर्ष 2021 की परिक्षा के लिए प्रस्ण पत्र के प्रेटान में बदलाव किया गया जो गनीत की परिक्षा में कुल 100 में से 60 अंके प्रस्ण एक वदो अंके होंगे बतादे परिछार्थी जार्खन एकेडमी कौंसिल की प्रेट साइट www.jack.jharkan.gov.in पर देख सकते हैं उग्रवाद से जुड़े मामले की सुनवाई के लिए विसेस नयालाय का होगा गठन राजे सरकार उग्रवाद से जुड़े मामले की सुनवाई के लिए विसेस नयालाय का गठन करने जा रही है बतादे मुख्य मंत्री ने विसेस नयालाय के गठन से समधित प्रस्ताप पर अपनी मंजूरी दे दी है राष्टिये जाच एजेंसी के तहट आतंकवादी वामपन्थी उग्रवादी से समधित मामलों के सुनवाई के लिए राचे में विसेस नयालाय का गठन होगा सीम हिमन्त बोले ग्रीह मंत्री अमित सा ने दिया स्वासान मिलेगा सयोग मुख्यमंत्री हमा सुरें ने कहा है कि केंदर और राजे के बीच बेहतर समन्वे हो और करेप्रनाली मजबूत बनी रहे या जरूरी है इसी कड़ी में मैंने यहां ग्रीह मंत्री अमित सा और कोयला मंत्री परलाज जोसी से मुलकात की है बुध्वार को दिली में ही मीडिया से बात करते हुए शुरी सुरेन ने काग कीवा लागतार गेंद्रीय मंत्रियों से मुलकात कर रहे है सब के साथ सिष्टाचार मुलकात हुई है इसी करम में ग्रीय मंत्री अमीद साहा ने जारकन सरकार को पूरा स्वयोग देने का अस्वासन दिया है इस अस्वासन के बाद उनकी उमीद केंद्र सरकार से बढ़ी है जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर की परिक्षा अप्रेल में राजे में मैट्रिक और इंटर की परिक्षा 9 मार्च की जगा अब अप्रेल के अम्तिम सप्ता या मई के प्रत्थम सप्ता में सुरू होगी बतादे जाकन एकेडमी कॉंसिल इस माह के अंच तक परिक्षाती थी वा कारेकरम जारी कर देगा जैक द्वारा पारिक्षाती थी बढ़ाने का निरनाई लिया गया है इस समझ में इसकुली सिक्षा वा सक्षा विवाग द्वारा जयक को पत्र भेज़ा गया था बतादे सिक्षा विभाग ने जाकन एकेडमी कॉंसिल से इस समध में समिक्षा करने को कहा था मैट्रिक वाइंटर की परिक्षा को लेकर मंगलवार को जैक क्या द्यक्ष डाक्टर अर्विंद परसाज सिंग और सिक्षा सचीव राहू सर्मा ने विचार विमस किया इसमें परिचा की तिती बढ़ाने वर समभावे तिती पर विचार किया गया रांची से दस जोड़ी ट्रेन का परिचालन जल्द रेल यात्रा करने वालों के लिए खुशखवरी है बतादे राची और हटिया रेलवे स्टेशन से जल्द ही दस जोड़ी ट्रेन का पर चलन सुरू होने वाला है रेले बोड ने राची रेल मंडल से मतपुन ट्रेनों की सुची माईगी थी जिने जल्द ही पट्री पर दोड़ाया जाना है इस पर जनवारी के पहले हफ्ते में ही राची रेल मंड़ा ने दस जोड़ी ट्रेनों की सुची रेलवे बोट को भेजी थी अब यह ट्रेने जल्द ही चलाई जाएगी इसमें राची नहीं दिल्ली गरीब रात राची आज में एस्पेसल ट्रेन सामिल है और्मान जी हत्या कांड बिलाल की जेल में कैदियों ने की जम कर पिटाई बिर्सा मुंडा केंद्रिय कारा में बंद सुफिया परविन हत्या कांड के मुख्या आरोपित सेख बिलाल की जेल में कैदियों ने जम कर धुनाई कर दी जेल सुत्रों के हवाले से मिली जनकारी के मुताविक मंगलवार देर साम कैदियों ने बिलाल की पिटाई कर दी जेल सुत्रों की माने तो बिलाल को जेल के बाकी कैदी घ्रीन्टित नजर से देख रहे हैं जारखन में 125 नज संक्रमित की पुष्टी हुई है जो राची से पैसट बुकारो चार चातरा दो धनबाद पांच दुमका दो पुर्वी सिमुम सतरा गडवा तीन गोड़ा पांच हजारी बाग दो जामतरा एक लातियार एक पलामु साथ रामगड एक साहिव गंज एक सिम्डेगा साथ पच्मी सिमुम से चार मजी मिले हैं जारखन में कूल मौत की संख्या 1057 है वहीं एक टीब केस 1202 है भारत में नए केस 15270 मिले हैं भारत में कूल मौत की संख्या 152906 है वहीं एक टीब केस 1,99245 है दो बच्चे सब के लिए पर रगवर्दास ने किया हस्ताक्षर जैसंख्या समधान फाउंडेशन जारखन टीम के द्वारा दो बच्चे सब के लिए अभियान का संचलन किया जा रहा है बतादे इस अभियान के ताथ केंद्र सरकार से इसे लागू करने की मांग की जा रह अभियान के समर्थन में पूरे ज्यारकन परदेस में हश्नाख्छर अभियान चलाया जा रहा है। इस करब में J.S.F. की टीम पूर्व मुखमत्री वह बाका करश्ठिया उपध की लगवर्दार से मिली पूर्व मुख मंत्री रववर्दास ने थाक चरक कर अभियान को अपना समर्थन दिया जानता की समस्याओं का होगा निराकरान मंत्री उराओ जाकन सरकार के मंत्री सहलोहर्दागा के विधायक डक्टर रमेशर उराओं ने बुद्वार को लोहर्दागा सहरी छेत्र के बरवा टोली स्थित कर्याले में जानता दरबार लगा कर जन समस्याओं सुनी मंत्री के समक्ष बिधान सभाज छेत्र के सैकडों ग्रामिनों ने अपनी समस्याओं को लेकर लिखित आवेदन भी दिया जिसमें राजास्व विभाग, जन वित्रन, पेजल पूर्ती, जेस, एल, पीएस, सड़क, बिजली, आंगन बाड़ी, अवास्योजना, क्रिसी, अनवी भागों के कई गंभीर मामले को रखा इसमें सर्वादिक, अंचल से समन्धित सिकायते आई जारखन में 6 साल में 365 बच्चों को परिवार ने फेका जारखन में 6 साल में कम से कम 365 बच्चों को जन्म के बाद उने जन्म देने वालों ने और उनके परिजनों ने फेक दिया इनमें से 209 बच्चों की मौत हो गई वहाई अस्थानिये लोगों समाजिक संगठनों और परसासन की मदद से 169 बच्चों की जान बच गई बता दे इन में बेटे और बेटिया दोनों हैं परित्या का सिकार हुए ऐसे बच्चों की संक्या इससे कहीं अधिक है लेकिन रिकोर्ड में अब तक इतने ही मामले सामने आया है नहीं सुल्जी मेडिकल 16 पूजा की मोडर हिस्ट्री पूजा भारती हत्या के 9 दिन बीत जाने के बाद भी गोड़ा की रहने वाली और हजारी बाग मेडिकल कॉलेज की 16 पूजा भारती पूरवे हत्या कांड का खुलासा नहीं हो पाया है बता दे पतरातु डेम में हाथ पर बांद कर जिंदा डूबो कर मारी गई पूजा के हत्या की गुथी अब भी अनसुल्जी है हलाकि इस मामले में राजे के परभारी डिजी पी एमबी राओ का 72 घंटे में हत्या का राज परदापास करने का दावा भी फेल हो गया है रामगर पूलिस के एक अधिकारी ने इस मामले में खुलासा किया है कि मेडिकल 16 पूजा भारती के हत्या कहीं और की गई और उसका लास्ट ठिकाने लगाने के लिए पत्रातु डेम में डाल दिया गया है सोसल मीडिया पर पहनी नजर रखे एस एस पी एस पी अवैद हंतियार के विरूत अवियान चलाने का भी अदेश दिया क्रीसी कानूनों को अपस ले केंद्र सरकार मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हमांसुले ने एक बार फिर किसान आंदोलन के समर्थन में नएक क्रीसी कानूनों को अपस लेने की बात कही है उन्होंने कहा कि किसानों का इतना बढ़ा समू आरपार की लड़ाई की बात कर रहा है क्या लोकतंत्र में जन भावना की कोई कद्र नहीं है पिछले कई दिनों से सलक पर उतर कर अंदोलन कर रहे किसानों के मसले पर हिमन्त ने कहा कि केंद्र सरकार में सामिल लोग समस्या का समधान निकालना चाहेंगे तो क्यों नहीं निकलेगा जलसाया भूख हरताल पर बैठी जर्खन परदेश जलसाया संह की जिला इकाईने बुधार को खीजूरिया इसित विद blooming के अवास के समक्ष भूख हरताल की करकराम की अध्यक्सता जिला अध्यक्स जरीना खातुन ने की जिला अद्याश खातुन ने कहा कि सरकार ने परदेश के सभी जलसाया को फरवरी 2019 से नियुतम मांदे एक हैर उपे प्रातिमा देने की घोस्तना की थी पुरवर्ती सरकार के समय जलसाया को तीन या से छो यार के बीच मांदे दिया गया था लेकिन नई सरकार के गठन के बाद 20 माद से जलसाया को मांदे नहीं दिया गया है जलसायाओं ने दुमका के विधायक से मांग किया कि सरकार के पास मांगो को रखे हो अबकाया मांदे भुक्तान करवाया जाए खेतों की हरियाली के लिए सरकार कर रही काम मंत्री बादल केरे डारी बलोक परिसर मैदान में बुद्वार को क्रीसी मेला कायोजन किया गया मुख्य अति थी राजस्त क्रीसी मंत्री बादल पत्रलेख ने फिता काट कर मेला का उधगाटन किया क्रिसी मंत्री पत्रलेख ने कहा कि क्रिसी छेतर में किसान भायों की आम भूमकार रहती है अच्छे से अच्छे बीज कॉब आए यहां कटाई से क्रिसी छेतर में हर्याली लाने का कारे क्रिसी पर निर्वर करता है उन्होंने काहा कि हमन सरकार जारकन में किसान भायों को क्रिसी लोन तथा खेतों में होने वाली नुक्सान की भरपाई और मुअबजा देने का कारे कर रही है साथी क्रिसी के छेतर में सरकार बहुत बड़े बड़े कारे कर रही है जिससे किसानों के खेतों में हर्याली सदा बनी रहे धन्यवाद आज के लिए बस इतना ही कल से आपको 25 खबरे मिलेंगे तो वीडियो के एक लाइक कर अपने दोतों के सेर करना भूले साथी साथ आप कोमेंट बक्स में हामें अपना फिट्वेक अवसे दे थाइंक यू